नमस्ते, वेलकम, स्वागत। SCREENWALA देख रहे हैं आप, यह है हमारे चैनल का नाम, raunak है मेरा नाम। और हर स्क्रीन पर इस वक्त एक ही फिल्म की चर्चा हो रही है, नाम है animal. और भैया इस फिल्म के इतने चर्चे हो गए हैं, इतने चर्चे हो गए हैं कि बाकी जानवरों में एक गहन चिंतन का विषय हो गया है कि ये कौन सा animal है भाई जिसको हमसे ज्यादा फुटेज मिल रही है। खैर, चिड़ियाघर में से जब आप लोग शाम को निकल आते हैं तो सारे जानवर आपातकालीन बैठक में भाग लेते हैं कि भैया संदीप रेड्डी ने एक नया animal बनाया है जिसको देखने की टिकट हमसे ज्यादा महंगी है, और इतना तो हम सारे जानवरों के रखरखाव का एनुअल बजट नहीं होता जितना अकेले animal ने बॉक्स ऑफिस पर कमाई कर डाली है। जी हाँ, बॉक्स ऑफिस पर animal ने तूफान मचाया है। बारह दिनों के बाद फिल्म का नेट हिंदी कलेक्शन चार सौ तेरह करोड़ रुपया है। आपको बता दें कि बारह दिनों के बाद सबसे ज्यादा कमाने वाली फिल्म शाहरुख खान की जवान है, जिसने बारह दिन के बाद चार सौ चौवालीस करोड़ रुपए कमाए थे। दूसरे नंबर पर भी शाहरुख खान की ही पठान है जिसने चार सौ चौदह करोड़ कमाए थे, और तीसरे नंबर पर ranbir kapoor की animal है, और चौथे नंबर पर है सनी देओल की गदर जिसने बारह दिन के बाद चार सौ करोड़ रुपए की कमाई करी थी। यानी कमाई के मामले में अब ranbir kapoor सिर्फ शाहरुख खान से पीछे हैं, लेकिन कंट्रोवर्सी के मामले में animal ने जवान और पठान को बहुत ज्यादा पीछे छोड़ दिया है। दो हफ्ते हो गए फिल्म की रिलीज को, लेकिन अभी तक यह सवाल उठा हुआ है कि फिल्म मॉरली सही थी या नहीं, फिल्म सेक्सिस्ट थी या नहीं, मिसोजिनिस्ट थी या नहीं, वायलेंट थी या नहीं। इस बात पर क्रिटिक्स से लेकर जनता ने अपना अपना पाला चुन लिया है और जो भी उनका साइड है वो अपना साइड डिफेंड कर रहे हैं। इंटरनेट पर आपको इतने आर्टिकल और वीडियोस मिल जाएंगे कि हर आर्टिकल पढ़ने और वीडियो देखने का अगर आपको एक रुपया भी मिले तो आप करोड़पति हो जाएंगे भाई साहब। इस पूरे मुद्दे पर हमने भी एक वीडियो बनाई है जो कि आपको RJ raunak चैनल पर मिलेगी। वहां पर बड़ी तसल्ली से और बड़े आराम से हमने अपना साइड रखा है, अपना टेक रखा है। हम क्या सोचते हैं, अपनी ओपिनियन वहां पर हमने रखी है कि आखिर रणबीर का कैरेक्टर वैसा क्यों है जैसा दिखाया गया है, फिल्म की कहानी वैसी क्यों है जैसी दिखाई गई है। और एक सवाल भी हमने अपने उस वीडियो में पूछा है जो आपको RJ raunak चैनल में मिलेगा, जिसका लिंक मैंने ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन में दिया है, सीधे उस वीडियो पर वहां पर क्लिक करके पहुंच सकते हैं। उस वीडियो में हमने जो सवाल पूछा वो ये है कि आखिर मोरालिटी का सारा जिम्मा सिर्फ फिल्म वालों को ही उठाना है क्या, या फिर जिनको उठाना चाहिए वो तो उठाते नहीं। खैर वो वीडियो देखेंगे तो आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा, लेकिन फिलहाल इस वीडियो में आगे मैं क्या बात करने वाला हूं वो मैं आपको बता देता हूं। तो बात ऐसी है दोस्तों कि फिल्म मेकिंग ना बहुत महंगी आर्ट होती है, बहुत खर्चा होता है, छोटी से छोटी फिल्म बनाने में भी मोटा मोटा पैसा लग जाता है। और कोई भी फिल्म मेकर समाज सेवा करने के लिए तो बैठा नहीं है, अगर कर रहा है तो अच्छी बात है, उसकी तारीफ होनी चाहिए, लेकिन नहीं भी कर रहा है तो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी तो नहीं है ना भैया। उस फिल्म मेकर का काम है एक ऐसी फिल्म बनाना जिसे देखने लोग आए, ताकि जो प्रोड्यूसर फिल्म में पैसा लगा रहा है वो अगली बार फिर डायरेक्टर पर भरोसा कर सके और फिर पैसा लगाए और वो फिर फिल्म बनाए। यही बात फिल्म के एक्टर्स और बाकी लोगों पर भी लागू होती है। यानी वही बेसिक नौकरी वाला रूल है, अगर आप अपनी कंपनी के लिए फायदेमंद नहीं होगे तो कोई आपको नौकरी पर क्यों रखेगा। संदीप वांगा रेड्डी एक डायरेक्टर है, उन्होंने अपने इंटरव्यूज में जो बातें कही हैं उनसे मैं भी इत्तेफाक कंप्लीटली तो नहीं रखता, लेकिन वो डायरेक्टर बढ़िया है, इस बात से कोई इनकार नहीं कर सकता। रणबीर भी एक ऐसे एक्टर हैं जिनको इंडस्ट्री में जमे रहना है क्योंकि कंपटीशन बहुत है। वो एक शानदार एक्टर रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद उनके नाम ब्लॉकबस्टर के नाम पर सिर्फ संजू थी। animal और संजू के अलावा रणबीर की किसी पिक्चर ने तीन सौ करोड़ का बिजनेस नहीं किया।
एक ऐसे टाइम में जब एक्टर के काम की जजमेंट ही उसके बॉक्स ऑफिस कलेक्शन पर हो रही है, तो क्या वो ऐसी फिल्में नहीं बनाएगा जिसको लोग देखने के लिए एक्साइटेड रहें? बताइए। एक बार को मान लीजिए कि animal प्रॉब्लमेटिक फिल्म है, लेकिन कमा कर भी तो यही प्रॉब्लम वाली फिल्म दे रही है ना। वरना तो animal के साथ सैम बहादुर भी रिलीज हुई थी जिसमें कोई आपत्तिजनक सीन नहीं थे, कोई कॉन्ट्रोवर्सी नहीं थी, लेकिन फिल्म सौ करोड़ करने को भी तरस रही है। आप मुझे बताइए कि विक्की कौशल जैसा एक्टर जो हर तरीके के रोल को जस्टिफाई कर सकता है, वो अगली फिल्म ऐसी क्यों ना करे जो कमर्शियली सक्सेस बने? बताइए। रणबीर तमाशा, जग्गा जासूस, रॉकेट सिंह जैसी कई फिल्में उन्होंने करी हैं जिसमें कुछ कंट्रोवर्शियल नहीं था, लेकिन वो नहीं चली। तो क्यों कोई एक्टर या डायरेक्टर या प्रोड्यूसर मोरालिटी की मशाल लेकर समाज को सुधारने निकलेगा, जबकि ये उसका काम भी नहीं है। उसका काम है एंटरटेन करना और खुद के लिए पैसे कमाना, जो इस फिल्म ने किया है। तृप्ति डिमरी animal से पहले कला, बुलबुल और लैला मजनू जैसी बेहतरीन फिल्मों का हिस्सा रह चुकी है, लेकिन नेशनल क्रश वो animal करके ही बनी है। उनको रिकग्निशन मिली है तो ऐसी फिल्म करके ही मिली है, तो वो भविष्य में ऐसी फिल्में क्यों साइन नहीं करेंगी? अगर रॉकेट सिंह और लैला मजनू जैसी फिल्मों से रिकग्निशन नहीं मिलेगा तो फिर तो ये ऑडियंस का भी फेलियर हुआ है कि नहीं? सबकी जिंदगी और ही की तरह थोड़ी ना होती है कि फोटो खिंचवाने के पैसे मिल रहे हैं, कुछ लोगों को तो काम भी करना पड़ेगा। तो भैया तृप्ति डिमरी, ranbir kapoor, संदीप रेड्डी को काम करने दीजिए। मोरालिटी का जिम्मा उनका नहीं है, उनकी जिम्मेदारी थी एंटरटेन करने की, वो उन्होंने कर दिया है। और मोरालिटी का जिनका जिम्मा है उनके बारे में हमने अपने Fun तंत्र वाले वीडियो, बोले तो RJ raunak वाले वीडियो में डिस्कस किया है, जाकर उस वीडियो को जरूर देखिएगा। सीधे उस वीडियो में पहुंचना चाहते हैं तो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। बाकी तो भैया आपका कुछ अलग मानना है तो कमेंट सेक्शन खुला हुआ है, बिंदास लिखना। मेरी बातों से इत्तेफाक रखते हो तो भी बता देना। चैनल सब्सक्राइब करके जाओगे तो बहुत बढ़िया लगेगा। आगे भी ऐसे कड़क वीडियो SCREENWALA पर लाएंगे। फिलहाल जाएंगे, फेसबुक पे देख रहे हो तो हमारे पेज को जरूर लाइक करिएगा। Thank you for watching, see you tomorrow. जय हिंद, जय भारत।